दोस्तों कैसे हो? फाइनली मैं आ गई एक न्यू vacancy की अपडेट लेकर और इसमें हम बात कर रहे हैं जिस vacancy की वो बहुत ही खास है। दोस्तों ये vacancy आई है जेएनवी के डिपार्टमेंट से, यानी कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के डिपार्टमेंट से। और यहाँ पर multitasking staff, lab attendant, junior technician, junior assistant, stenographer व अन्य काफ़ी सारे पदों पर vacancy आई है, जिसके लिए दसवीं पास, बारहवीं पास कोई भी ग्रेजुएट पीजी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे सैलरी मिलती है बाईस हज़ार रुपये से पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ की स्टार्टिंग में। काफ़ी अच्छी vacancy है। आज हम जानेंगे इसके ही कंप्लीट डिटेल, साथ ही आपको बताएंगे कि इसका फॉर्म कैसे भरना है, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए लास्ट तक। दोस्तों फाइनली मैं आ गए अपनी वेबसाइट पे और आप देख सकते हैं यहाँ पे vacancy आई है जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट से, यानी कि JNU के डिपार्टमेंट से। और यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप है सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब। इसके लिए कौन अप्लाई कर सकते हैं तो ऑल इंडिया से लोग अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहे किसी भी राज्य में रहते हो आप इस vacancy का फॉर्म भर सकते हो। अगर हम बात करते हैं पोस्ट डिटेल्स की तो यहाँ पे बहुत सारे पोस्ट हैं। यहाँ पे multitasking staff, lab attendant, junior assistant, stenographer समेत बहुत सारे पोस्ट हैं। आप वेबसाइट पर आकर देख सकते हो। और यहाँ पे टोटल वैकेंसीज कितनी है तो दोस्तों यहाँ पे टोटल vacancy है 388। इसके लिए आयु सीमा क्या होनी चाहिए तो दोस्तों यहाँ पर senior system analyst deputy registrar के लिए आयु सीमा होनी चाहिए मैक्सिमम 50 ईयर्स। वहीं बाकी सारे पदों के लिए आयु सीमा होनी चाहिए अधिकतम 40 साल। 18 से 40 साल की उम्र के बीच वाले लोग अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे ओबीसी को 3 साल का, एससी st को 5 साल का, पीएच को 10 साल का आयु में छूट भी है। अगर हम बात करते हैं इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की तो दोस्तों यहाँ पर मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए 10वीं पास अप्लाई करेंगे, लैब अटेंडेंट के लिए 12वीं साइंस वाले अप्लाई करेंगे, या फिर 10वीं pass with science as one of the subject and skill certificate programme in lab technology वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर टेक्नीशियन के लिए 12वीं साइंस वाले अप्लाई करेंगे, या फिर 12वीं pass with ITI in appropriate trade या फिर diploma in engineering in relevant field वाले अप्लाई कर सकते हैं। Junior Assistant के लिए कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, BA, BCom, BSc, BTech apply कर सकते हैं। साथ ही इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए, आप स्क्रीन पर देख सकते हो। स्टीनोग्राफर के लिए भी कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। स्टीनोग्राफी में प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए इंग्लिश और हिंदी में, साथ ही स्पीड होनी चाहिए, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। स्पोर्ट्स असिस्टेंट के लिए bachelor of physical education BPEd होना चाहिए। असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए पीजी डिग्री और इक्विवेलेंट होनी चाहिए। वहीं आपको असिस्टेंट लाइब्रेरियन के लिए PG degree in library science, information science, documentation science with NET qualified होना चाहिए। स्टाफ नर्स के लिए दोस्तों BSc honours nursing, BSc nursing, post basic BSc nursing या फिर अगर डिप्लोमा है, जीएनएम है तो आपको एक साल का एक्सपीरियंस लगेगा तो भी अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों बाकी सारे जितने भी पोस्ट हैं यहाँ पे सारे पोस्ट के लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है।
ग्रेजुएशन पीजी वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो आप वेबसाइट पर आकर देख लीजिएगा और अप्लाई करिएगा। जो एक्सपीरियंस होल्डर है, फ्रेशर्स का क्वालिफिकेशन मैंने बता दिया है। अगर हम बात करते हैं सिलेक्शन की, तो सिलेक्शन दोस्तों यहाँ पे बेस्ड है रिटन टेस्ट, स्किल टेस्ट पर और यहाँ पे सैलरी मिलती है मल्टीटास्किंग स्टाफ लैब अटेंडेंट को अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ की। Junior Assistant स्पोर्ट्स असिस्टेंट को सैलरी मिलती है उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ की। स्टीनोग्राफर को सैलरी मिलती है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये से इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की। असिस्टेंट रजिस्ट्रार, असिस्टेंट लाइब्रेरियन को सैलरी मिलती है छप्पन हज़ार एक सौ से एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ की। जूनियर टेक्नीशियन को सैलरी मिलती है इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये पर मंथ की। वहीं स्टाफ नर्स को सैलरी मिलती है चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ की। अप्लीकेशन फीस आप देख सकते हैं स्क्रीन पर और यहाँ पे जॉब लोकेशन रहेगी दिल्ली और यहाँ पे इसको अप्लाई करने का डेट है 18 फरवरी से 10 मार्च के बीच में। टाइम बहुत कम बचा है, जल्दी से फॉर्म भर दीजिएगा अगर आपको फॉर्म भरना होगा तो। और यहाँ पे फॉर्म आपको ऑनलाइन भरना है, फॉर्म भरने का लिंक मिल जाएगा पहले कमेंट में। आप इस वेबसाइट पे आइएगा, लिंक पे क्लिक करके सबसे पहले इस लिंक पे क्लिक करके इसका नोटिफिकेशन पढ़िएगा और फॉर्म भरने के लिए इस लिंक पे क्लिक करके इस vacancy का फॉर्म भरिएगा इस वेबसाइट पे आकर। देखो यहाँ पे कैसे फॉर्म भरना है मैं बता देता हूँ आपको। आप देख सकते हो यहाँ पे तो सबसे पहले इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक दिया है, ठीक है। और नीचे जाओगे आप ना तो देखो यहाँ पे JNU recruitment यहाँ पे लिखा हुआ है, आपको इस पे क्लिक करना है, ठीक है। आप इस पे क्लिक करोगे तो देखोगे कि ये पेज आ जाएगा। यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है, यहाँ पे उसके बाद लॉगिन करके फॉर्म भरना है। अगर कोई सवाल होगा कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।